नमस्कार, स्वागत है आप सभी का The Economisst में। तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सब बढ़िया है। तो आज है 12 जुलाई। तो चलिए आज का एडिटोरियल डिस्कशन जो है उसकी शुरुआत करते हैं। और आज यहाँ पर बात कर रहे हैं एडिटोरियल नंबर वन में नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के बारे में, सेटलिंग डाउन ऑन रेगुलेशंस। तो कुछ रेगुलेशंस की बात यहाँ पर आरबीआई के द्वारा की जा रही है कि एनबीएफसी को किस तरीके से कंट्रोल करके चलना है, उनको एक्सपेंड करके चलना है। तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर ऑथर अपनी बात रख रहे हैं। ओके, तो अभी जनवरी की बात, जनवरी 2021 की, कि रिजर्व बैंक ऑफ India ने एक डिस्कशन पेपर रिलीज किया। तो डिस्कशन पेपर मतलब कि जो कोई नया काम करने जाना हो तो उससे पहले एक बार डिस्कस हो जाए। ओके, तो फिर क्या कमेंट्स आते हैं उससे, तो उसके बाद बाद में उसी को फॉलो करके अगर नई नया आइडिया कोई मिलता है तो उसको फिर यूज़ भी किया जाता है। तो डिस्कशन पेपर एक रिलीज़ किया गया जनवरी महीने में। तो वहाँ पर बात की गई रिवाइज्ड रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के बारे में। ओके, तो यहाँ पर जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क जिस तरीके से आरबीआई रेगुलेट करके चलता है एनबीएफसी को, तो अभी उसमें थोड़ा सा रिवीजन करना है। तो यहाँ पर किसके लिए? For non banking financial companies के लिए on a scale based approach. Okay, scale based approach मतलब बड़े पैमाने पर फैलाना है एनबीएफसी का जो दायरा है भारत में। ओके, तो एनबीएफसी क्या होती है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज क्या होती हैं? जैसे देखो, इनके पास जो ये Finance Finance आपको प्रोवाइड करती हैं, फंडिंग की सुविधा प्रोवाइड करती हैं। तो आप इनको ये भी कह सकते हैं कि लास्ट माइल फंडिंग, जब कहीं पर भी किसी बैंक से बात ना बने तो वहाँ फिर अगर आप इनके पास जाते हो तो यहाँ पर से भी आपको पैसे मिल जा मिल सकते हैं। ओके, बशर्ते यहाँ पर थोड़ा सा जो इंटरेस्ट रेट होता है ज़्यादा होता है, थोड़ा सा ज़्यादा होता है जो बैंक होते हैं उनके मुकाबले में। और जो रूल्स होते हैं, जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क होता है वो भी थोड़ा सा अलग होता है एनबीएफसीज का अगर बैंकों के साथ कंपैरिजन करें तो। ओके, तो बैंकों का थोड़ा अलग चलता है। तो बैंकों को भी आरबीआई ही रेगुलेट करता है और एनबीएफसीज को भी आरबीआई रेगुलेट करता है। तो देखो, ये जो एनबीएफसीज होती हैं, यहाँ पर सीधे नाम में ही लिखा हुआ है नॉन बैंकिंग, तो मतलब कि इनके पास बैंक का स्टेटस नहीं है। ओके, लेकिन फाइनेंशियल कंपनीज ये हैं, मतलब Finance ये प्रोवाइड करती हैं। ओके, तो अभी अगर मैं एग्जांपल की बात करूं, जैसे अगर आप किसी टोयोटा के शोरूम में जाते हो, ठीक है, तो टोयोटा जो गाड़ियां बेचते हैं, तो अगर आप गाड़ी खरीदना चाह रहे हो तो अगर आपने लोन करना है तो वहाँ पर दो फैसिलिटीज़ हैं, या तो बैंक से करवा लो, तो यहाँ पर दूसरा वहाँ पर एनबीएफसी भी वहाँ पर एक है, तो वो टोयोटा का अपना है, वो जिसको ये टोयोटा Finance कहते हैं, तो वो भी एक एनबीएफसी है। ओके, तो वो भी आपको जो है इंटरेस्ट रेट बताएगी कि इतना इंटरेस्ट रेट हम लेंगे अगर आप इतना लोन लेते हो तो। ओके, तो ये मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि जो एनबीएफसी की एक एग्जांपल। इसी, इसी तरीके से बहुत सारी एनबीएफसी, जैसे आप मुथूट Finance की बात करो, मुथूट Finance काफ़ी मशहूर नाम है, ठीक है, तो वो भी आपको गोल्ड लोन की भी फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करते हैं, तो वो भी एक एनबीएफसी है, उसके उसके पास भी एक प्रॉपर बैंक का स्टेटस नहीं है।
ओके, तो अभी आगे बढ़ते हैं। तो अभी क्या, क्यों ऐसा रेगुलेटरी फ्रेमवर्क लाया जा रहा है आरबीआई के द्वारा, क्यों ऐसा डिस्कशन पेपर लाया गया? तो बात कर रहे हैं कि इसका जो मुख्य उद्देश्य है इस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क का, तो वो यहाँ पर ऐसा है कि जो एनबीएफसीज हैं उनका जो स्केल ऑफ ऑपरेशंस है, ठीक है, उसके ऊपर फोकस करना है कि इसको एक्सपेंड किया जाए। दूसरा, जो भी कॉम्प्लेक्सिटी आती है ट्रांजैक्शंस में, ओके, जो भी आप ऐसा ट्रांजैक्शन करते हो उसमें कोई भी जैसे उलझन है तो उसको दूर करना है, और interconnectedness with the financial system, तो जो देश का बाकी का फाइनेंशियल सिस्टम है उसके साथ ये जुड़ा रहे, अच्छे तरीके से जुड़े और मतलब एक्सपेंड करे अपने आप को, मतलब अपना दायरा बढ़ाए और मतलब फाइनेंशियल सिस्टम से सिस्टम के साथ जुड़े। ओके, तो भारतीय फाइनेंशियल सिस्टम में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। ओके, Finance आ जाता है, इन्वेस्टमेंट आ जाती है, ओके, बैंकिंग आ जाती है, एनबीएफसीज आ जाती है, ओके, माइक्रो Finance इंस्टीट्यूशंस आ जाते हैं, तो बहुत चीज़ें आती हैं। ओके, तो उसके साथ अच्छे से जुड़ा रहे। तो rather than using a one size fits all approach, तो अभी क्या जो अप्रोच चल रहा है कि मतलब एक ही साइज रखना है, मतलब एक एनबीएफसी है तो उसका जितना भी टर्न हो टर्नओवर हो तो यहाँ पर थोड़ा कम होता है। अगर मैं बैंक के साथ कंपैरिजन करूँ, अगर आपने कोई एनबीएफसी खोलनी है तो अगर बैंक खोलना है तो उसके लिए यहाँ पर ज़्यादा राशि आपको शो करनी पड़ती है, एनबीएफसी के लिए अगर कम भी हो तो चलता है। तो वही यहाँ पर जो है एक अप्रोच लगाकर चली जा रही है एनबीएफसी के द्वारा कि जो जितना साइज है बस उतना ही ठीक है, उसको ज़्यादा एक्सपेंड नहीं करना है। तो आरबीआई इसके अभी उलट करना चाह रहा है कि इसको एक्सपेंड करना है। तो यहाँ पर welcome move इसको कहा जा रहा है आरबीआई के द्वारा। तो ये एक बैलेंस्ड अप्रोच जो है यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है between the limiting exposure to systematic risk and allowing for continued growth in the segment. Okay, तो यहाँ पर एक बैलेंस अप्रोच अपनाई जा रही है कि जो मतलब आ, कम अभी कम एक्सपोजर यहाँ पर है एनबीएफसी के रिगार्डिंग, वो थोड़ा सा बढ़े। ओके, और दूसरा यहाँ पर जो है ग्रोथ जो है सेगमेंट में वो भी हो, तो मतलब अगर कोई आज दो एनबीएफसीज है तो कल को सौ खुले, ओके, इतनी एनबीएफसीज खुले, तो मतलब जहाँ जहाँ पर भी किसी को Finance की सुविधा चाहिए तो अगर बैंक से Finance नहीं मिल पा रहा तो कम से कम एनबीएफसी तो वो उनको Finance प्रोवाइड कर सके। ओके, तो अभी पिछले कुछ डेकेड्स की बात कर रहे हैं, पिछले कुछ दहाकों की बात कर रहे हैं, दशकों की बात कर रहे हैं, तो कह रहे हैं कि एनबीएफसी का जो साइज है तो यहाँ पर बड़ा है, ओके, सिग्निफिकेंट मायने में यहाँ पर बड़ा है। ओके, तो यहाँ पर आगे पहुँचे हैं तो काफ़ी एडवांसमेंट्स भी यहाँ पर ये लेकर आए हैं एनबीएफसी में पिछले कुछ दशकों की अगर बात करें तो ये as a financial intermediaries they primarily serve the needs of MSMEs. तो यहाँ पर फाइनेंशियल बिचौलिए के तौर पर ये काम करते हैं। ओके, तो सबसे जो पहला मतलब प्राइमरीली मतलब जिनको ये सेवा प्रदान करते हैं वो एमएसएमई सेक्टर्स हैं और as well as individuals. Okay, तो एमएसएमई जैसे micro small and medium enterprises, okay, तो इनका इनका भी जो है ना इतना बड़ा कोई टर्नओवर नहीं होता है।
ओके, माइक्रो कंपनीज का अलग होता है, स्मॉल कंपनीज का अलग होता है, मीडियम एंटरप्राइजेस का अलग होता है। ओके, तो मीडियम का थोड़ा ज़्यादा होता है टर्नओवर। ओके, तो क्या क्या टर्नओवर है और यहाँ पर कितनी अमाउंट चाहिए होती है अगर आप आपको अपनी कंपनी को माइक्रो यूनिट घोषित करना है या फिर स्मॉल यूनिट घोषित करना है या फिर मीडियम एंटरप्राइजेस घोषित करना है, तो उसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में आंसर करें। पहले मैं काफ़ी बार इसके बारे में बता चुका हूँ आपको। ओके, तो अभी एमएसएमईज को सर्विस प्रदान करते हैं अभी के लिए, और इंडिविजुअल्स लोगों को जो आप आम लोग जो है उनको भी ये सर्विस मिलती है, including some sections of society for whom for whom banks are inaccessible. तो ऐसे कुछ सेक्शंस जो बैंक्स को असेस नहीं कर पाते, तो उन सेक्शंस को एनबीएफसी सेवा प्रदान करते हैं, Finance की सुविधा प्रदान करते हैं। तो आगे बात करते हैं also apart from the traditional brick and mortar models. Okay, तो यहाँ पर जैसे पुराने ईंटों वाले और यहाँ पर मोर्टार वाले मॉडल्स जैसे घर बनाने के लिए यूज करते हैं, तो अभी उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर थोड़ा एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर बात कर रहे हैं कि some of the new age fintechs have significantly leveraged technology. Okay, तो मतलब जैसे अभी भी अगर कोई घर बनाते हैं तो टेक्नोलॉजी में आप काफ़ी इंप्रूवमेंट आई है। ओके, तो उसी के रिगार्डिंग Finance कंपनीज के बारे में भी बात कर रहे हैं कि जो नई फिनटेक फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज जो आई है तो उसमें भी यहाँ पर काफ़ी जो है बढ़ोतरी हुई है इन कंपनीज की। तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी का बहुत अहम रोल रहा है। And found innovative ways to reach and serve the ultimate customers. तो यहाँ पर और भी बहुत सारे जो इनोवेटिव रास्ते हैं अपनाए गए हैं इन कंपनीज के द्वारा कि किस तरीके से अपने कस्टमर्स को ये सर्विस जो है ये प्रदान कर सके। तो टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं कि मतलब काफ़ी बड़े पैमाने पर ये यूज़ कर रहे हैं। और आगे बात कर रहे हैं कि from being around twelve percent of the balance sheets of the banks. तो अभी इनकी बैलेंस शीट्स की बात कर रहे हैं एनबीएफसी की, तो अभी बारह परसेंट होती है। ये बात कर रहे हैं कि जो बैंकों का साइज होता है उसके मुकाबले में एनबीएफसी जो है अभी पच्चीस प्रतिशत तक पहुँच चुकी है, डबल हो चुकी है बैंकों के मुकाबले में इनकी अगर बैलेंस शीट की बात करें। ओके, तो NBFCs have increasingly played a vital role in the economy as they support real economic activity by widening access to financial services and providing last mile funding. तो धीरे धीरे जैसे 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 देश आगे बढ़ता जा रहा है तो यहाँ पर Finance की सुविधा चाहिए ही चाहिए। अगर पैसा होगा तभी फर्दर इन्वेस्टमेंट होगी, तभी कोई नए अदारे खुलेंगे, नए अदारे खुलेंगे तो नई नौकरियाँ खुलेंगी। ओके, तो अभी उसी के रिगार्डिंग बात करेंगे, बहुत अहम रोल अभी इकोनॉमी में अदा कर रही है अगर real time real economic activities की बात करें। ओके, तो यहाँ पर फाइनेंशियल सर्विसेज का दायरा ये बढ़ा रही है और यहाँ पर लास्ट माइल फंडिंग प्रोवाइड होती है एनबीएफसी के थ्रू। अगर आप बैंकों से भी अगर आपको सुविधा नहीं मिली है लोन की तो, तो ये लोन प्रोवाइड करते हैं।
और आगे बात करें कि RBI and Government of India understand the need to have a robust network of NBFCs to deliver credit to the underserved segments of the society. देखो, बहुत सारे सोसाइटी के हिस्से अभी ऐसे ऐसे हैं जहाँ पर बैंक नहीं पहुँच पाए। ओके, तो बहुत सारे ऐसे हिस्से भी हैं। ओके, तो यहाँ पर जहाँ पर एनबीएफसी भी नहीं है, तो यहाँ पर एनबीएफसी को खोलना आसान है क्योंकि, क्योंकि इनके जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया थोड़े इतने कठिन नहीं जितने बैंकों के हैं। तो वही बात कर रहे हैं कि आरबीआई और जो गवर्नमेंट ऑफ India है तो उनको समझ है कि कितनी ज़रूरत है एक अच्छे खासे नेटवर्क की एनबीएफसी की, ताकि जो कि अच्छा खासा पैसा जो है ये प्रोवाइड कर सके अपने आसपास की एरियाज में। तो यहाँ पर जो अंडर सर्व्ड सेगमेंट्स हैं सोसाइटी के, जिनको कोई मतलब सुविधा ही नहीं मिलती, तो वहाँ पर जाकर ये अपनी सुविधा दे सकते हैं। तो एनबीएफसी की इतनी इंपॉर्टेंस है। ओके, और आगे बात कर रहे हैं, they have therefore been providing the required reforms impetus along with an appropriate regulatory framework to mitigate risk. तो यहाँ पर साथ साथ ये भी कह रहे हैं, तो जो यहाँ पर उनको अभी अगर आगे बढ़ाना है तो रिफॉर्म्स की बहुत बड़े पैमाने पर ज़रूरत है, और साथ ही साथ एक अच्छे रेगुलेटरी फ्रेमवर्क भी फ्रेमवर्क की भी ज़रूरत है कि मतलब इनके ऊपर कुछ ऐसा रिस्क भी ना बने कि कल को ये भी दिवालिया होने शुरू हो जाए, जैसे हमारे बैंक हो रहे हैं। सरकारी बैंकों की अगर बात करें तो बहुत बड़ा एनपीए है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स उनके बन चुके हैं। तो इनका ये नहीं होना चाहिए, इस तरीके से इसको रेगुलेट करके चलना है। और आगे बात की जा रही है increase size and complexity of NBFCs, okay, have also meant increased spillover and systematic risk for the financial system. Okay, जैसे जैसे साइज बढ़ता गया एनबीएफसीज का, जैसे जैसे कॉम्प्लेक्सिटी वो बढ़ती गई, तो यहाँ पर जो इसका स्पिल ओवर है, ओके, तो इसका मतलब हम ये निकाला जा रहा है कि मतलब जो रिस्क होता है ना, मतलब जो दुर्घटना हो सकती है, तो उसका रिस्क जो है वो फाइनेंशियल सिस्टम में वो भी बढ़ता गया, वो भी बढ़ता जा रहा है। तो अभी उसको भी कंट्रोल करके चलना है ना। वही बात है कि बैंक को, सरकारी बैंकों वाली हालत नहीं होनी चाहिए। कल को ये ना हो कि मतलब जैसे सरकारी बैंक बैंक जो है धीरे धीरे करके इनको प्राइवेटाइज किया जा रहा है, ओके, तो हो सकता है कल को है तो ये जो ज़्यादातर एनबीएफसी ये प्राइवेट ही है, लेकिन प्राइवेट होते हुए भी ये मतलब इनका हालत जो है ना सरकारी बैंकों जैसा ना हो। हालाँकि जितने भी प्राइवेट बैंक्स हैं भारत में तो वो कोई उनके ऊपर इतना एनपीए नहीं है, ओके, तो वो अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं। अगर आईसीआईसीआई बैंक की बात कर लो, एचडीएफसी बैंक की बात कर लो, काफ़ी बड़ा बैंक है, देश का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है एचडीएफसी, ओके, तो उसकी सर्विसेज भी काफ़ी अच्छी है। ओके, तो आगे यहाँ पर बात कर रहे हैं, specially after the I L and F F S crisis, the risk of the risk the risk perception of NBFC has taken a significant. देखो ये जो I L and F S जो है, ओके, तो ये भी जो है ना एक एनबीएफसी है, एनबीएफसी है, ओके।
जिसका नाम है infrastructure leasing and financial services. तो ये पिछले साल यहाँ पर इसके ऊपर क्राइसिस आ गया, इस एनबीएफसी एनबीएफसी के ऊपर ये दिवालिया हो गई। मतलब इस एनबीएफसी ने भी मतलब जहाँ जहाँ से पैसा उठाया हुआ था, मतलब जहाँ जहाँ पर पैसा उठा के आगे लोन सर्विस करना था, तो वहाँ पर ये नहीं वापस दे पाई। तो ये वही बात कर रहे हैं कि जो धारणा है ना एनबीएफसी के रिस्क की, तो यहाँ पर ये चीज़ देखने को मिली कि मतलब रिस्क के ऊपर इनका पूरा का पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर आ गया। मतलब ये जो I L R F crisis है एनबीएफसी, मतलब ये डूबने की कगार पर आ गई, दिवालिया हो गई। तो आरबीआई और गवर्नमेंट ऑफ India उनको अभी धीरे धीरे पता चल रहा है, इसीलिए यहाँ पर ऐसा डिस्कशन पेपर निकाला गया कि इनको एक्सपेंड करो, मतलब जितना अगर कम रहेंगे, अगर कल को ये भी दिवालिया होंगी तो कल को तो फिर कोई भी नहीं बचेगी। ओके, तो अभी वही बात की जा रही है। RBI government of India have continue to maintain the fundamental premise of less rigorous regulation. तो अभी भारत सरकार और आरबीआई दोनों मिलकर इस इस बात के ऊपर फोकस कर रही हैं कि मतलब जो भी रेगुलेशंस हो तो यहाँ पर सही हो, मतलब इतनी ज्यादा कठिन ना हो कि मतलब वो आगे एलिजिबल ही ना वो आगे हो पाए, आगे उनको फुलफिल ही ना कर पाए, कंप्लाई ही ना कर पाए। खासतौर पे किनकी बात कर रहे हैं, regulation for relatively smaller NBFC, जो छोटी एनबीएफसी, छोटी मतलब जिनका साइज मतलब लाख जितना भी एसेट साइज होता है थोड़ा छोटा साइज, ज्यादा ज्यादा बड़ा यहाँ पर साइज नहीं है। So with more than 97% of NBFCs having an asset size of less than 10 billion. Okay, तो ये रुपीस की बात कर रहे हैं कि 97% तक की जितनी भी एनबीएफसीज भारत में काम कर रही हैं उनका एसेट साइज 10 बिलियन डॉलर से, सॉरी रुपीस से कम है। ओके, 10 बिलियन रुपीस से कम है। Taking a stringent view on smaller scale NBFCs को dampen future growth of the sector. तो अगर हम इस व्यू से अगर देखें तो ज़्यादातर यहाँ पर अगर छोटा साइज अगर है 10 बिलियन रुपीस से अगर छोटा है तो यहाँ पर अगर इसकी इस सेक्टर की फ्यूचर की ग्रोथ की बात करें तो उसमें नुकसान हो सकता है अगर इसी तरीके से आगे बढ़ते रहे। तो आरबीआई का यहाँ पर धन्यवाद किया जा रहा है कि has taken a balanced approach between limiting exposure to a systematic risk and allowing for continued growth. तो यहाँ पर आरबीआई का धन्यवाद किया जा रहा है कि उसने एक बैलेंस्ड अप्रोच लेकर आ रही है, जो उसका डिस्कशन पेपर आया है कि मतलब कि जो सिस्टमैटिक रिस्क एनबीएफसी के निकल कर आ सकते हैं तो यहाँ पर उसके ऊपर यहाँ पर काबू पाया जाए, ऐसे रिस्क ना हो कि कल को ये भी दिवालिया हो जाए, तो साथ ही साथ इनका जो ग्रोथ है वो भी बढ़ता जाए। ओके, और आगे बात कर रहे हैं with the increase systematic risk owing to rising scale of NBFC operations in India, introduction of relatively more stringent regulations for systematically important NBFC was long overdue. तो अब देखो कह रहे हैं कि जैसे जैसे ये सिस्टमैटिक रिस्क बढ़ने की बात कर रहे हैं और जिस अगर रिस्क उतना बढ़ेगा जितना ही यहाँ पर इसका स्केल बढ़ेगा, जितनी नई एनबीएफसी खुलेंगी, जितने बड़े पैमाने पर एनबीएफसी के ऑपरेशन भारत में होंगे तो उतने बड़े पैमाने पर रिस्क भी, सिस्टमेटिक रिस्क भी यहाँ पर बढ़ेगा। ओके, तो लोन इनका दिवालिया भी हो सकता है, मतलब वापस भी ना एनपीए भी हो सकता है। तो यहाँ पर ऐसे जो रेगुलेशंस की यहाँ जिसकी अभी बात की जा रही है आरबीआई के द्वारा, तो बहुत ज़रूरी है कि ये रेगुलेशंस आए। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, खासतौर पर अगर एनबीएफसी की बात करें तो यहाँ पर पिछले काफ़ी लंबे समय से इसकी डिमांड थी कि ऐसे रेगुलेशंस आनी चाहिए कि एनबीएफसी को भी कोई कंट्रोल अच्छे से करे, इनका भी कोई रेगुलेटरी अच्छा फ्रेमवर्क हो। और आगे बात करें, for inclusion in the upper layer of total of 30 NBFCs will be selected from the sample from a sample set of 50 large ones based on various parameters. Okay, तो ये पैरामीटर्स कौन कौन से हैं, like size, interconnectedness, complexity, supervisory limits including segmental penetration, liability, mix and group structure. Okay, तो ये अलग अलग जो है इनके पैरामीटर्स हैं जिनके हिसाब से ये बात कर रहे हैं कि अगर आपने किसी अपर लेयर में कुछ जो है कुछ एनबीएफसी को अगर इंक्लूड इंक्लूड करना है, उनका इंक्लूजन करना है, तो यहाँ पर टॉप थर्टी एनबीएफसी की बात कर रहे हैं जो भारत में काम कर रहे हैं, जिनका मतलब जिनको किस बिना पर सेलेक्ट किया जा रहा है, तो ये नीचे मैंने अभी पैरामीटर्स सभी डिस्कस किए हैं कि इन सभी पैरामीटर्स के ऊपर जो टॉप थर्टी खरी उतरती हैं तो उनको यहाँ पर लिया जाए। तो यहाँ पर किन में से, जो पचास का बड़ा सेट, बड़ी कंपनीज का, बड़ी एनबीएफसी का सेट, उनमें से। ओके, तो यहाँ पर उनको आप जो है अपर लेयर में आप जो है जितनी भी भारत में एनबीएफसी काम करती हैं तो टॉप थर्टी का एक अपर लेयर बना सकते हो, तो उसमें इन वेरियस पैरामीटर्स के हिसाब से आप उन टॉप थर्टी एनबीएफसी को चुन चुन सकते हो। तो वही बात है, कितना बड़ा साइज है, कितने बड़े पैमाने पर भारत के फाइनेंशियल सिस्टम से वो जुड़ी हुई है। ओके, तो यहाँ पर क्या उलझन है, सुपरवाइजरी लिमिट्स यहाँ पर क्या है। ओके, तो यहाँ पर अलग अलग सेगमेंट में किस तरीके से ये काम कर रही है, पेनिट्रेट कर रही है। ओके, मतलब आ, कोई ऑटोमोबाइल सेक्टर में काम कर रही है, जैसे मैंने अभी टोयोटा Finance की बात की, तो कोई यहाँ पर कोई इंडिविजुअल लोन यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अलग अलग दायरा है, अलग अलग यहाँ पर पेनिट्रेशन है अलग अलग सेगमेंट्स के ऊपर। तो लायबिलिटी की बात करें, लायबिलिटी मिक्स मतलब जितना यहाँ पर लोन दिया जा रहा है तो या क्या उतनी कस्टमर की लायबिलिटी है कि वो लोन वापस कर पाए। ओके, तो ये भी यहाँ पर चीज़ देखने वाली होती है। ओके, और दूसरा यहाँ पर ग्रुप का स्ट्रक्चर क्या है, कैसे वो काम करता है, कैसे उनकी मैनेजमेंट है, तो इन सभी पैरामीटर्स के बिना पर आप टॉप थर्टी जो है उनको सिलेक्ट कर सकते हो। और आगे टॉप लेयर की बात करें कि ये जो टॉप लेयर होगी ना, जो भी जिसकी हमने अभी बात की है, will be kept empty but can get populated in case RBI takes a view that there has been unsustainable increase in the systematic risk and is spilling over from a specific NBFC upper layer unit. Okay, तो देखो ये टॉप लेयर की बात कर रहे हैं कि ये हो सकता है ये खाली रहे, ये खाली रहेंगी, ओके, लेकिन इनकी वजह से यहाँ पर क्या हो सकता है कि आरबीआई जिस तरीके से अपनी जो है दिशा जिस जिस तरीके से इसके ऊपर डाल रहा है, ओके, इन एनबीएफसी के ऊपर, तो यहाँ पर हो सकता है कि आने वाले समय में कुछ अनसस्टेनेबल इंक्रीज हो जाए यहाँ पर सिस्टमेटिक रिस्क में, ओके, जो एनबीएफसी है इनके ऊपर। तो ये हो सकता है कि जो यहाँ पर टॉप लेयर है जो एनबीएफसी के, उनके द्वारा यहाँ पर ये हो, ओके, तो इस spilling over from a specific NBFC, तो यहाँ पर टॉप थर्टी में कोई भी ऐसी एनबीएफसी जिस जिसकी मतलब परफॉर्मेंस खराब होती जा रही है, ओके, मतलब जो दिवालियापन के शिकार मतलब होने जा रही है और मतलब सही तरीके से काम नहीं कर पा रही, तो हो सकता है उसकी वजह से यहाँ पर जो है नीचे वाली लेयर्स को भी यहाँ पर जो है वो कुछ ना कुछ प्रभाव पड़े, ओके, नेगेटिव कोई यहाँ पर प्रभाव पड़ सकता है। तो most of the regulations introduced in the discussion paper will be instrumental in bringing about structural changes to NBFC's operations, particularly in the UL and TL. Okay, तो यहाँ पर यूएल की यहाँ पर बात कर रहे हैं, वो अपर लेयर और टॉप लेयर, ये दो यहाँ पर चीजों की बात कर रहे हैं। ओके, तो अभी बात यही की जा रही है कि ज्यादातर जितनी भी रेगुलेशंस यहाँ पर डिस्कशन पेपर में जिसकी बात की गई जो कि आरबीआई के द्वारा लाया गया है, तो यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटल है वो, ओके, तो यहाँ पर स्ट्रक्चरल चेंजेस की यहाँ पर बात कर रहा है कि एनबीएफसी ऑपरेशन जब हो वो स्ट्रक्चरल चेंजेस यहाँ पर लाई जाए, पर्टिकुलरली जो अपर लेयर है और जो टॉप लेयर है, इन दोनों हिस्सों में। अगर इन दोनों हिस्सों में अच्छे से रेगुलेट कर पाते हैं, ओके, जो टॉप टॉप की जो एनबीएफसी है उनको अच्छे से रेगुलेट कर पाते हैं, क्योंकि जो टॉप की एनबीएफसी है ना उनका दायरा काफी बड़ा हुआ है। अगर मैं मुथूट Finance की बात करूँ तो सिर्फ वो किसी एक पर्टिकुलर शहर में काम नहीं कर रही है, ओके, बहुत सारे बड़े शहरों में वो काम कर रही हैं। ओके, टोयोटा की भी बात करूँ तो बहुत सारे जहाँ जहाँ पर भी इनकी एजेंसीज वहाँ पर आपको टोयोटा Finance मिलेगा ही मिलेगा। ओके, इस तरीके से कुछ गिनी चुनी जो टॉप की जो एनबीएफसीज हैं तो यहाँ पर उनका बहुत बड़े पैमाने पर प्रभाव है जो छोटी एनबीएफसीज हैं। ओके, तो अगर उनकी हम बात करें तो जैसे छोटी वाली जो एनबीएफसी तो उसका हमने पहले ही पढ़ा है कि 97% जितनी एनबीएफसी हैं तो यहाँ पर 10 बिलियन रुपीज से कम का साइज है उनका। ओके, तो अभी छोटी वाले को अगर आगे लेकर जाना है तो ये इसका ये जो अपर लेयर जो टॉप लेयर में जो ऑलरेडी है तो उनका भी बहुत बड़े पैमाने पर प्रभाव है मार्केट में, फाइनेंशियल सिस्टम में। ओके, तो आगे बात कर रहे हैं introduction of differential standard asset provisioning. Differential standard asset provisioning, compulsory implementation of core banking solution and application. The large exposure framework norms will aid large and systematically important NBFCs to become future ready for conversion into banks at a later stage, and it will also improve transparency in the system. तो अगर शुरुआत करते हैं हम ऐसे फ्रेमवर्क के साथ, अगर तो यहाँ पर अच्छा एक स्टैंडर्ड एसेट प्रोविजनिंग हम लेकर आते हैं, किस तरीके से एसेट साइज को बढ़ाए एनबीएफसी, और यहाँ पर जो भी फ्रेमवर्क लाया तो उसको कंपल्सरी इंप्लीमेंट करना ही करना है। और यहाँ पर कोर बैंकिंग सोल्यूशन की बात कर रहे हैं, तो उनके एप्लीकेशंस की यहाँ पर बात कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर बड़े पैमाने पर एक्सपोजर हो, ऐसा फ्रेमवर्क यहाँ पर, ऐसे फ्रेमवर्क नॉर्म्स हो, तो यहाँ पर क्या है, इसके चलते क्या होगा, तो यहाँ पर फायदा होगा अगर इस तरीके से इन फ्रेमवर्क को आगे आगे लेकर आते सिस्टमेटिकली जो इंपॉर्टेंट एनबीएफसीज है उनको। तो क्या होगा अगर ये सही तरीके से ऐसा जो है फ्रेमवर्क लाएँगे, ओके, इंप्लीमेंट करेंगे करेंगे उसको कंपलसरी रखेंगे, तो जो आज की जो बड़ी एनबीएफसीज हैं वो कल के फ्यूचर रेडी बैंक बन सकते हैं। ओके, तो देखो फाइनेंशियल सर्विसेज का काम तो एनबीएफसी कर ही रही हैं, तो जो यहाँ पर टॉप पे हैं एनबीएफसी जिनका साइज काफी बड़ा है, ओके, तो आने वाले समय में और उन वहाँ पर जो है इन्वेस्टमेंट हो सकती है, एसेट साइज उनका और बढ़ सकता है, ओके, और आने वाले समय में फ्यूचर रेडी बैंक के तौर पर वो उनको देखा जा सकता है, तो बैंकों में भी वो कन्वर्ट हो सकते हैं। तो साथ ही साथ यहाँ पर अगर अच्छा फ्रेमवर्क होता तो यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी भी सिस्टम में बढ़ेगी, पारदर्शिता बढ़ेगी कि बैंकिंग प्रणाली में क्या काम चल रहा है और कैसे चल रहा है। और आगे यहाँ पर बात कर रहे हैं, banks have already seen the benefit of introduction of CBS. तो इस सीबीएस की अभी हमने बात की है, कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस जैसे जिसने जिसमें हमने बोला, मतलब जो भी प्रॉब्लम्स बैंकिंग प्रणाली में निकल कर आती तो क्या सॉल्यूशंस वहाँ पर दिए जाए। ओके, तो यहाँ पर वही बात करें कि बैंकों में ये जो कोर बैंकिंग सॉल्यूशंस जो ये जब इंट्रोड्यूस की गए तो उसका काफी बेनिफिट देखने को मिला already, which has brought about a significant reduction in the fraud and transaction in the system, जिसकी वजह से क्या हुआ कि जो जितने पैसे पहले जितना बड़े पैमाने पर फ्रॉड वगैरह हो जाते थे, फ्रॉड ट्रांजैक्शंस होती थी सिस्टम में, उससे यहाँ पर राहत मिली है बैंक बैंकों को। और अगर हम रेगुलेट करते हैं, limiting exposure to individual groups and higher standard provisioning requirement will also be instrumental in strengthening the balance sheet quality and providing much required resilience in the system. तो अगर रेगुलेट करते हैं, लिमिटिंग यहाँ पर एक्सपोजर हो किसी भी इंडिविजुअल ग्रुप का, किसी भी एनबीएफसी को, ओके, लिमिटिंग एक्सपोजर हो, तो यहाँ पर अच्छे स्टैंडर्ड जो है ना प्रोविजनिंग, उसकी हमें ज़रूरत है, तो यहाँ पर उनको हमें लागू करना होगा। ओके, तो यहाँ पर तभी जो है हमारी बैलेंस शीट की जो क्वालिटी है, चाहे एनबीएफसी की हो चाहे बैंकिंग प्रणाली की हो, तो उसको हम और बढ़िया बना सकते हैं और अच्छा लचकीलापन जो है हम फाइनेंशियल सिस्टम में प्रोवाइड कर सकते हैं, हाँ, जो कि पैसे की कमी ना हो, पैसा आ भी रहा है पैसा जा भी रहा है, लेकिन ये पूरा सर्कुलेशन जो है वो चलता रहे। ओके, हर एक बैंक की अपनी एक बैलेंस शीट होती है, उसमें पूरा यहाँ पर सिनेरियो होता है हर एक साल का कि क्या यहाँ पर बेनिफिट हुआ, क्या लॉस हुआ, किस तरीके से बैंक चल रहा है, क्या आगे चल पाएगा अगर ऐसी ही बैलेंस शीट रही। तो लास्ट में वही बात करें, with this discussion paper RBI and government of India have provided a regulatory framework that is futuristic without hampering the growth prospects of the industry. तो यहाँ पर इस तरीके का ये और यहाँ पर बातें की जा रही हैं रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में कि मतलब फ्यूचर में किस तरीके का ग्रोथ हो एनबीएफसी का तो और साथ ही साथ जो है कोई मतलब इम्पैक्ट भी ना हो, नेगेटिव इम्पैक्ट भी ना हो ऐसी इंडस्ट्री जब ग्रो करेगी, तो ये भी ध्यान रखा जा रहा है। तो contrary to many industry observers suspicion about NBFC's growth in the face of rising competition from private banks, the stage is set for scaling up well managed NBFCs. तो अभी देखो, अगर हम बात करें इंडस्ट्री ऑब्जर्वर्स की जो यहाँ पर अपनी दलील दे रहे हैं, तो वही बात कर रहे हैं, थोड़ा सा शक है उनको एनबीएफसी के बारे में, एनबीएफसी की ग्रोथ के बारे में, क्यों दूसरी ओर जो प्राइवेट बैंक्स हैं, ओके, तो यहाँ पर वो भी बढ़ते जा रहे हैं, वो भी अच्छा खासा जो है अपना कंपटीशन दे रहे हैं एनबीएफसी को। तो इन दोनों के बीच में अगर कंपटीशन होता है तो यहाँ पर फिर भी फायदा ही देखने को मिलेगा। तो वही बात कर रहे हैं, तो जो स्टेज है वो यहाँ पर सेट हो चुकी है कि हम यहाँ पर एक अभी वेल मैनेज एनबीएफसी लेकर आए। अगर प्राइवेट बैंक भी इनको मुकाबला दे रहे हैं तो इनको भी एनबीएफसी को भी इस तरीके से हमें एक्सपैंड करना है कि उनको, उनका भी दायरा बढ़े, ओके, उनको भी इस अच्छे तरीके से मैनेज किया जा सके। मतलब वो मतलब जैसे हमने I L S की क्राइसिस की बात की थी, जैसे वो कंपनी डूब गई एनबीएफसी, तो वैसे बाकी मत डूबे, तो मतलब ये चलना चाहिए भारत में। तो यही था आर्टिकल। तो कैसा लगा आपको आर्टिकल? अपना फीडबैक जरूर दें, शेयर करें इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।